Mr. Mukesh Ambani ने एक बहुत ही important decision लेते हुए Jio Financial Services को Reliance Industries से अलग कर दिया है उसे demurge कर दिया है आज यानि 20 जिलाई को ये shares demurge होगे लेकिन जब से announcement हुई है लोगोंने line लगा दी है Reliance को shares खरीदने की क्योंकि 20 तारीकों जिन लोगों के पास Reliance Industries का एक share था उन्हें मिलने वाला है Jio Financial Services का एक share लेकिन फिर Jio Financial Services में आखिर ऐसा क्या है कि हर कोई Reliance के shares खरीद रहा है ताकि उन्हें Jio Financial Services के shares मिले इसके बारे में हम बात करेंगे इस वीडियो के पहले पार्ट में वीडियो के दूसरे पार्ट में हम बात करेंगे कि Jio Financial Services का जो valuation रखा गया है वो रखा गया है 1,60,000 करोड का जिसका price to earning ratio निकल कर आता है 1,13,000 अब सुनकर आपको शायद हसी आएगी लेकिन यही reality है तो उसके पीछे का rational भी हम समझने की कोशिश करेंगे और उससे हम यह पता करने की कोशिश करेंगे कि कमपनी overvalued है या फिर undervalued और तीसरी चीज़ जो इस business को काफी अलग बनाती है बाकी NBFC businesses से क्योंकि देखे टाटा ने भी इस industry में आने की कोशिश की थी बिरला ने भी की है लेकिन उतने successful नहीं हो पाया जितना की बजाज हो पाया लेकिन Jio Financial Services के पास एक ऐसा factor है जो उसे बहुत ज़दा successful बना सकता है compared to Tata's and Birla's उसके बारे में वीडियो के थर्ड यानि आखरी पार्ट में बात करेंगे नमस्कार मैं प्रसाद आपका आज के स्वीडियो में स्वागत करता हूँ चलिए सबसे पहले इस चीज़ को समझने की कोशिश करते हैं कि आखर Jio Financial Services को Reliance Industries ने खुद से अलग किया ही क्यों क्योंकि अब तक तो उन्होंने Reliance Retail को भी नहीं किया जो कि एक अपने आप में बहुत बड़ा बिजनस है Reliance Retail की बात करें तो लगबग 9-10,000 करोड का इनका Annual Profit है Jio Telecom की बात करें तो उसका Annual Profit लगबग 20,000 करोड के आसपास जाता है उसको भी इन्होंने डीमर्ज नहीं किया लेकिन जो बिजनस जो बहुत छोटा है अभी उसको इन्होंने डीमर्ज कर दिया उसके पेछे का कारण समझाता हूँ आपको कि देखे ये एक NBFC बिजनस है यानि Non Banking Financial Company है अब देखे इसमें क्या होगा कि इनका Focus दो चीजों पर है कि Retail जो आम लोग है उनको लोन बाटना और जो Small Businesses है उनको भी लोन बाटना और फिर वहां से पैसे कमाना हलाकि इनके और भी बिजनसे से जिसके बार में वीडियो में हम आगे बात करेंगे लेकिन आपको बढ़ा दो कि लोन बिजनस का एक Important Factor ये होता है कि उसके लिए आपको कही न कही से पैसा उधार लेना होता है चाहें bond के जरीए हो, debentures के जरीए हो और वो पैसा लेकर आप high margins पर उसे loan के तोर पर देते हो और जादा interest कमाते हो ये NBFC का एक basic business model है अब देखिए जो NBFCs हैं ये saving account नहीं खुलवा सकते लोगों का नहीं companies का current account खुलवा सकते हैं अब saving account से लोगों का पैसा इनके पास नहीं आएगा current account से businesses का पैसा इनके पास नहीं आएगा तो फिर loan ये लोग देंगे कहां से और इसे लिए इन्हें पैसे उधार लेने पड़ते हैं अब देखिए अगर ये company Reliance Industries का ही हिस्सा बनती अब Reliance Industries उसे अपने ही पास रख कर अगर loan लेती तो company के consolidated balance sheet में ये दिखाई देता कि Reliance Industries का जो कर्ज है वो बढ़ता जा रहा है इससे negative impact होता है investors पर और बाकी चीज़ों पर अब इस चीज़ को avoid करने के लिए इन्होंने decide किया कि इस चीज़ को हम completely अलग करेंगे क्योंकि ये business अभी तब कुछ खास शुरू नहीं हुआ है आगे जब मैं आपको उसके financial statements बताऊंगा तो आपको पता चलेगा कि ये business फिलाल कहां तक है तो इसे लिए इन्होंने decide कि कि इसको अलग करते हैं उसके बाद हम debentures और bond से पैसा उठाएंगे क्योंकि Jio Financial Services मुके शमबानी की company है और बहुत ही stable और clean इस group की image है तो AAA rating इनको मिल जाएगी considering कि Reliance Intercess का जो financial backup है वो बहुत strong है अब ये तो हमने समझ लिया कि Jio Financial Services Reliance Intercess से अलग क्यों हुई अब ये समझते हैं कि Jio Financial Services आखिर करना क्या चाहती है तो देखिए company पाथ चीजों पर focus करना चाहती है पहली है Reliance Payment Solutions जो कि उनका payment business होने वाला है दूसरा है Jio Payments Bank पेमेंट बैंक भी शुरू करना चाहते हैं लेकिन RBI से अभी तक अप्रोल आना बागी है तीसे चीज़ है Retail Finance यही लोन वगरा देना चौती चीज़ है Jio Information Aggregator Services इसके बारे में अभी उतनी clarity नहीं आई है और पाच्वी चीज़ है Reliance Retail Insurance Broking यानि कि Insurance Business में भी एंटर करना चाहते हैं और इन सारी चीज़ों में इनका जो main focus होगा वो होगा Loan, Personal Loans और Business Loans अगर हम यहाँ पर देखते हैं कि आखर कितने loan Jio Financial Services ने अब तक बाटे हैं तो नमबर बहुत छोटा है बजज़ Finance ने लगबग 2,500,000 करोड के Loans बाटे हैं पिरामल Finance ने 63,900 करोड के Loans बाटे हैं और पूनावाला FinCorp ने 16,000 करोड के Loans बाटे हैं लेकिन अगर हम Jio Financial Services की बाट करते हैं तो यह नमबर आता है सिर्फ 9,149 करोड पर जो के comparative विले एक बहुत छोटी फिगर है बात सिर्फ यहाँ तक limited नहीं है अगर हम company के पिछले 3 साल के financial statements देखते हैं तो company के जो growth है वो positive नहीं बलकि negative growth नज़र आती है company का revenue लगातर कम होता हुआ दिखाई दे रहा है और net profit जो है वो भी लगातर कम होता हुआ दिखाई दे रहा है financial year 2022 में company का जो profit था वो था सिर्फ 1 करोड 68 lakh रूपीज लेकिन इसके बावजुद भी company का जो valuation रखा गया है वो रखा गया है 1,60,000 करोड रूपीज यानि अगर मैं इसका PE ratio निकालू तो वो निकल कराता है लगबख 1,13,000 का इतना high PE ratio तो मैंने तो जिंदगी में पहली बार सुना है शायद आपने भी पहली बार सुना होगा पर इस सवाल ही आता है कि आखिर ऐसा क्यों तो चलिए उस चीज़को हम इस वीडियो के second part में समझते हैं देखिए बात यह है कि इस company के पास Reliance Industries के 6.1% shares है और सिर्फ इन shares की value लगबख 1,00,000 करोड के आसपास निकल कराती है यानि जो 1,60,000 करोड का valuation company ने decide किया है वो profit के basis पर नहीं बलकि assets के basis पर decide किया गया है क्योंकि company के पास अच्छे खासे share से Reliance Industries के अब सवाल यह आता है कि Reliance ने अपने इतने सारे share से इस company को क्यों दिये तो देखिए RBI के Regulations के अनुसार अगर आपको NBFC business शुरू करना है तो आपको अच्छा खासा capital दिखाना होता है और यह capital इन्होंने shares के form में यहाँ पर दिखाया है अगर हम यंग generation की बात करते तो उनके lifestyle आप स्कूल कुछ ऐसी है कि 30,000 के अगर income है तो उनके खर्चे हो रहे 35,000-40,000 रुपे के और जो उपर के खर्चे है उसके लिए फिर वो short term loan ले रहे हैं या फिर buy and out pay later जैसे services यूज़ कर रहे हैं जिसकी वज़ा से directly और indirectly NBFCS की जो demand है वो बहुत बढ़ रही है और यह जो trend है यसे developed countries में नहीं दिख रहा है बलकि इंडिया में भी काफी clearly दिख रहा है जिसे ये तो पता चलता है कि आने वाले time में ये business में काफी boom आएगा और इसी के चलते कई सारे fake Chinese apps भी यहाँ पर आये थे जिनोंने किसी मतलब लोगों ने you won't believe साला ना 100-100% के interest पर भी लोगों ने loan दिये और फिर वो चुका आए भी उसमें से कुछ लोगों ने जो नहीं कर पाए नहीं चुका पाया फिर कई सारे मामले सामने हैं suicide वगरा के उसके बाद government ने उनको ban कर दिया लेकिन अभी भी कई सारी players active है वो active इसलिए कि market में अभी भी उन चीजों की demand बहुत जादा है इसलिए market को भी जरूवत है बड़े बिजनस भी बढ़ा सकते हैं अगर हम बजाश finance की बात करें तो पिछले 5 साल में उनका profit compound rate सालाना 36% से बढ़ा है और इनी 5 साल में उनका revenue compound rate सालाना 27% से बढ़ा है इसी सेक्टर में अगर कुछ mid-size player जैसे श्रीराम finance की भी अगर हम बात करें तो उनका भी business बहुत तेजी स नहीं कर पाए बिर्ला crack नहीं कर पाए तो जीओ financial services कैसे कर पाई लिए इसके पीछे दो बड़े reasons हैं जिसके बारे में इस आखरी पार्ट में बात करेंगे दिखे जीओ financial services में सबसे best move या फिर best decision मिस्टर मुकेश शंपानी ने अगर कोई ली होगी तो वो थी केवी कामत को इंडिया की number one bank बनाई थी उसके वाँ चंदा कोचर CEO बनी ICC bank की जिनके कारेकाल में ये bank number two पर चले गए और LTC bank number one पर आ गए तो जिस खुबसूरते के साथ मिस्टर कामत ने ICC bank को grow किया वो काबिले तारीफ है banking industry में काम करने वाला शायद ही ऐसा कोई शक्स होगा जिनने इनके बारे में idea ना हो या इनके काम के बारे में पता ना हो अब ऐसे शक्स जो extreme growth के लिए जाने जाते हैं उनको यहाँ पर chairman के पत पर बिठाये गया है जिससे of course लोगों के जो geofinancial services जो expectations है वो बढ़ गये हैं दूसरी important चीज़ यहाँ पर यह है कि जो भी Reliance Industries के जो companies होती है अब तक जो आई है उनमे एक चीज़ देखने मिली है कि इन्हों ने जहाँ जहाँ पर entry की है उन businesses में entry की है जहाँ पर अच्छा खासा profit बन सकता है और अच्छा खासा financial backup भी अपने पास रखा है मैं आपको डेटा बताता हूँ कि 2008 में जादा दूर नहीं आज से 5 सल पहले Reliance Industries का oil, gas, chemical इन businesses से जो revenue आता था वो 80% था टोटल revenue के 80% और सिब 20% ही ऐसा revenue था जो बाकि businesses से आता था लेकिन मार्च 2023 तक चीज़े बदल गई है अब यह 80% से 53% पर आ गया है और इनी 5 सल में Reliance Retail का revenue में जो share है वो 11% से 24% पर चला गया और digital business का जो share है वो 4% से 11% पर चला गया देखे जो refinery business है यह संसेट इंडस्ट्री में आता है दिरे-दिरे इसकी demand शायद कम भी हो सकती है और Mr. Mukesh Ambani ने इसको 10 सल पहले ही भाप लिया अब उनका focus यह है कि कैसे मैं digital और बाकी businesses में diversify करो और वहां से business की growth भी लाओ और revenue का share भी बढ़ाओ और अगला profit का बड़ा scope अगर उन्हें कोई दिख रहा है तो वह दिख रहा है NBFC स्पेस में और इसलिए अभी तक जब Geo Financial Services Reliance Industries का पार्ट था इसलिए ना ही उन्होंने पैसा उधार लिया ना ही loan बाटा ताकि आज इसी companies है जो AAA rated है अब इससे क्या फर्क पड़ता है फरक यह पड़ता है कि अगर company AAA rated है इसका मतलब है कि company बहुत stable है risk बहुत कम है और इसकी वज़ा से उसे कम interest पर पैसा मिलता है वही अगर कोई company AA rated है single A rated है triple B double B वगरा है तो उन्हें फिर अपनी rating के हिसाब से इसनों मुके शंबा नहीं जाने जाते हैं अपने ruthless expansion execution के लिए और यहां पर भी शायद लोग के यही expectations उन से हैं और इसलिए company ने भी कुछ इस तरह का यानी 1,60,000 करोड का valuation मांगा है अगर यह valuation की बात करें इसी level पर तो वह तो business company पहले साल में कैसे करती है इससे ही clear हो वह asset के base पर रखा गया है ना कि business growth के basis पर लेकिन लोगों की हटबड़ इसलिए क्योंकि लोगों को पता है कि इस group ने जो जो businesses बड़े तौर पर करनी की planning की है उसको बहुत अच्छे तरके से execute भी किया है और इसे विशुआस के लिए लोग थोड़ा बहुत premium pay करने के लिए यहाँ पर ready हो गये हैं तो आप अगर banking and financial services industry में invest करते हैं या फर करनी की planning कर रहे हैं तो यह एक company है इसकी business performance पर आप ज़रू नजर रखिए विए उसके भी कामत अपनी magic के लिए जाने जाते हैं और उसे देखना सभी investors के लिए बड़ा interesting रहेगा तो इस case में अगर आप P ratio क बायत करते हैं उसी से valuation निकालता है लेकिन मेरे इसाब से आपको थोगा time निकाल कर इन valuation methods का research करना चाहिए उनके बारे में study करना चाहिए और figure out करना चाहिए कि कौन सी method कि इस company के लिए best रहेगी इन सारी चीज़ों को हमने हमारी the complete course on Indian stock market में cover किया है जिसके link नीचे दी आउट किजिए और अगले 24 घंटों के लिए ये course आपको एक special price पर मिलेगा तो इस offer को भी miss ना करें इस वीडियो को ज़रूर अपने बाकी investor दोस्तों के साथ share किजिए WhatsApp groups पर share किजिए अभी कुछ दिनों पहले हमने Demart पर एक वीडियो बनाया था जहाँ पर हमने यह बात क दिनों से क्यों गिर रही है और इसके बारे में हमने Demart के fundamental analysis पर एक detailed video बनाया है जिसमें कैसे उनके business को कुछ prospectors बदल रहे है उसके हमने detail में बात की है तो उसी भी आप यहाँ left side में click करके देख सकते हैं